Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class nine maths chapter two exercise 2.5 chapter two polynomials exercise 2.5 का क्वेश्चन टू। आपको पता है इसमें हमने क्वेश्चन फर्स्ट किया था ना, उसमें हमने टू आइडेंटिटीज़ डिस्कस करी थी। वो आइडेंटिटीज़ कौन सी थी? एक आइडेंटिटी होती थी, चलो इसे बाद में सॉल्व कर लेंगे, यहाँ लिख लेते हैं। एक आइडेंटिटी तो उसमें हमारी थी x square plus a plus b x plus a multiply b, और एक आइडेंटिटी हमारी थी a square minus b square. हमने टू आइडेंटिटीज़ उसमें डिस्कस करी थी क्योंकि उन क्वेश्चंस में यही दो आइडेंटिटीज़ यूज़ होनी थी, तो उससे हमने ये टू आइडेंटिटी से वो क्वेश्चन सॉल्व करे थे। तो उस वीडियो को ज़रूर देखना, प्लेलिस्ट के लिंक में मिल जाएगी। तो अब यही दो आइडेंटिटीज़ हम इनमें यूज़ करने वाले हैं। कैसे? क्योंकि क्वेश्चन कहता है कि आपको इनके प्रोडक्ट्स फाइंड करने हैं विदाउट मल्टीप्लाइंग डायरेक्टली। जैसे डायरेक्टली मल्टीप्लाई करते हैं वैसे मल्टीप्लाई नहीं करना। तो कैसे मल्टीप्लाई करें? क्या मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ, हंड्रेड वन हंड्रेड थ्री को hundred plus three of course लिख सकती हूँ, और हंड्रेड वन हंड्रेड सेवन को हंड्रेड प्लस सेवन। देखो मैंने इसे ऐसे लिख दिया, हंड्रेड प्लस थ्री और हंड्रेड प्लस सेवन, है ना। तो अब मेरे को डायरेक्टली मल्टीप्लाई नहीं करना। आपको याद है ना मैंने क्वेश्चन फर्स्ट में इसमें कौन सी आइडेंटिटी यूज़ करी थी? जब दोनों नंबर सेम होते हैं, ऐड हो रहे होते हैं, मतलब सेम नहीं होते, दोनों ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करनी होती है और दोनों नंबर ऐड हो रहे होते हैं, तो हम क्या करते हैं, पहले की मल्टीप्लाई पहले से होती है, वो सेम होता है तो उसका स्क्वायर हो जाता है। दूसरे दो नंबर्स ए और बी को ऐड करते हैं और फिर मल्टीप्लाई करते हैं एक्स से और फिर उनको मल्टीप्लाई कर देते हैं। कौन सी आइडेंटिटी यूज़ करते हैं हम इसमें? ये वाली। क्यों? क्योंकि इसको आइडेंटिटी का है ये कि इस आइडेंटिटी को यही कहते हैं एक्स प्लस ए। इसको अगर आप लिखो तो ऐसे लिखा जाता है x plus b is equal to, अगर ये ऐसी टर्म आती है कोई भी तो उसमें आप ये आइडेंटिटी यूज़ करते हो। अगर कोई टर्म ऐसी आती है और अब हमारे पास यही टर्म आ रही है तो क्या मैं इस आइडेंटिटी को यूज़ कर सकती हूँ? ऑफ कोर्स कर सकती हूँ, क्योंकि एक टर्म एक्स और एक्स सेम है, प्लस ए करना है और उधर प्लस बी करना है। तो इस आइडेंटिटी को अगर मैं यूज़ करूँ तो ये होएगा hundred square plus three plus seven, x की जगह क्या आएगा hundred plus three multiply seven. Hundred का स्क्वायर दो ज़ीरो और लग जाएंगी, थ्री प्लस सेवन टेन होता है, टेन की मल्टीप्लाई हंड्रेड से एक ज़ीरो और लग जाएगी, और three multiply seven twenty one, ये हो जाएगा वन वन ज़ीरो टू वन हमारा आंसर। देखो तो हमने इन्हें एक्चुअली ना डायरेक्टली मल्टीप्लाई तो बिल्कुल नहीं करा, बिना डायरेक्टली मल्टीप्लाई करे बिना हमने आइडेंटिटी से इसे सॉल्व करा, क्योंकि हमने आइडेंटिटीज क्वेश्चन फर्स्ट में लर्न की थी कि अगर कोई टर्म ऐसी होती है तो हम इन आइडेंटिटीज़ को ओपन करते हैं, तो हमने इन आइडेंटिटीज से इन्हें ओपन कर लिया। तो फर्स्ट पार्ट कर लिया, अब देखते हैं इसका सेकेंड पार्ट।
तो अब इसका जो बी पार्ट है that says ninety five into ninety six. अब आप ये मत कहना कि इसे ऐसे लिख लें ninety plus five into ninety plus six, होगा तो वैसे भी सॉल्व, लेकिन बहुत लंबी कैलकुलेशन पड़ेगी, बहुत ज़्यादा लंबी। तो हम ना इसको ऐसे लिखना पसंद करेंगे, hundred minus five, hundred minus four. पता है अब आप कहोगे ये तो दोनों माइनस हो गए, हमने तो प्लस वाली आइडेंटिटी सीखी थी, आपको बताया था ना हम माइनस माइनस ही मल्टीप्लाई करते हैं तो ऐसे प्लस हो जाता है, ध्यान रखना है बात। तो आपको एक चीज़ बताई थी ना कि अगर दोनों ब्रैकेट सेम ना हो, दोनों ब्रैकेट सेम नहीं है ना, सिर्फ पहली पहली टर्म सेम है, ये ए अलग है बी अलग है, तो आइडेंटिटी तो वो ही लगेगी। अगर दो ब्रैकेट में मल्टीप्लाई में आ रहे हैं और वो दोनों ब्रैकेट अलग अलग हैं, चाहे प्लस हो या माइनस हो, आइडेंटिटी हमारी वही लगेगी। आइडेंटिटी क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस, क्योंकि हमारा सिचुएशन वही बैठ रही है, x square plus A plus B x plus A into B. Identity कैसे लगाएंगे, एक्स स्क्वायर मतलब हंड्रेड स्क्वायर प्लस करेंगे माइनस फाइव को और माइनस फोर को, मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, फिर प्लस करेंगे माइनस फाइव और मल्टीप्लाई करेंगे फिर माइनस फोर से। देखो अब कैसे करेंगे, हंड्रेड स्क्वायर तो दो ज़ीरो एक्स्ट्रा, इसे ब्रैकेट को खोलो, minus five plus minus minus four into hundred, फिर इसे ब्रैकेट को खोलो, माइनस माइनस अंदर क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो गए प्लस ट्वेंटी। ठीक है, अब इसे करते हैं सॉल्व, ये आ गए फोर ज़ीरो, माइनस माइनस क्या होते हैं, प्लस हो जाते हैं, तो ये हो जाएगा नाइन, और साइन किसका देगा, माइनस का, अगर अंदर माइनस का साइन आएगा तो ब्रैकेट खोल के भी बाहर माइनस का साइन आएगा, minus nine hundred plus twenty. तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, पहले ट्वेंटी को लाएंगे एडिशन बोडमास के अकॉर्डिंग ना, तो इसमें ऐड करेंगे ट्वेंटी, ये हो जाएगा ज़ीरो टू ज़ीरो, और माइनस करेंगे इसमें से नाइन हंड्रेड, जो हमारा आंसर बना देगा नाइन वन टू ज़ीरो। ये आ गया हमारा आंसर। सेकेंड को इन्हें बिना विदाउट एक्चुअल मल्टीप्लाई इन्हें मल्टीप्लाई करके आइडेंटिटी के थ्रू हमारा आंसर आएगा nine thousand one hundred twenty. बहुत ईजी क्वेश्चन था, बट हाँ, लेकिन ध्यान रखने वाली बात ये थी, आप सोचो यहाँ माइनस है तो आप यहाँ भी माइनस लगा दो, नहीं, आइडेंटिटी चेंज नहीं होगी, हर आइडेंटिटी में रहेगा प्लस ही, अंदर प्लस माइनस, आंसर चाहे माइनस प्लस कुछ भी हो जाए बाद में, लेकिन आप आइडेंटिटी के रूल में प्लस ही लगाओगे, ये बात ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, that can come in exam. अब देखते हैं इसका थर्ड पार्ट 104 मल्टीप्लाई 96। तब हम इसका कर रहे हैं C part that is 104 multiply 96। क्या मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ, हंड्रेड प्लस फोर और हंड्रेड माइनस फोर, राइट। अरे अरे ये क्या हो गया, ये तो वो आइडेंटिटी बैठ गई, कौन सी आइडेंटिटी आ गई, A square minus B square, दोनों ए है ये बी है, क्योंकि ये सेम सेम है, ये भी सेम सेम है। ये दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे स्क्वायर हो जाएगा, इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे ये भी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस माइनस की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस हो जाएगा। जब दोनों ब्रैकेट सेम होते हैं, सिर्फ प्लस माइनस अलग अलग होते हैं, एक में प्लस होते हैं दूसरे में माइनस, और दोनों ब्रैकेट बिल्कुल टर्म सेम होते हैं, तो कौन सी आइडेंटिटी लगाते हैं? ये जब दोनों ब्रैकेट कैसे होते हैं, A plus B A minus B, तो आइडेंटिटी लगती है A square minus B square. तो मतलब इसमें आइडेंटिटी लगेगी hundred square minus four square, zero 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 minus sixteen. अरे तो बहुत जल्दी आंसर आ गया, हमने कुछ भी नहीं करा इसमें और आंसर तब भी कितनी जल्दी आ गया। ये ना अच्छी चीज़ें हमें मतलब बहुत हेल्प हुई इस क्वेश्चन में कि हमारा आंसर आ जाएगा इसमें नाइन नाइन एट फोर। हमें इसमें कुछ भी नहीं करना पड़ा, फटाफट मल्टीप्लिकेशन हो गई पूरी। इस मल्टीप्लिकेशन विद एक्चुअल में तो बल्कि ज़्यादा टाइम लगता, विदाउट एक्चुअल में बहुत जल्दी हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो ये तो हमारे तीनों क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व हो गए आइडेंटिटी लगाकर। तो I hope आपको अच्छे से ये टॉपिक अब क्लियर हो गया है ना, अच्छे से क्लियर हो गया ना, कोई क्वेरी तो नहीं है ना? है तो फटाफट कमेंट करो, इंतज़ार किस बात का कर रहे हो, और नहीं है तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you, मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में।